अगर आपने मेरी दी हुई इंफॉर्मेशन को ढंग से सुन लिया, समझ लिया एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली अगले 6 से 12 महीने के लिए अप्लाई कर दिया तो इस चीज की गारंटी मैं लेता हूं कि आपकी height 101% बढ़ेगी, चाहे आपकी growthplates ओपन हो चाहे क्लोज्ड हो। वीडियो पे वापस आते हुए ये तो सबको पता ही है कि हमारी जो growthplates है वो 18-19 इयर्स ऑफ एज तक क्लोज हो जाती हैं, लेकिन ये चीज बहुत ही ज्यादा कम लोगों को पता है कि वहां पर हमारी लॉन्ग बोन्स जैसे कि हाथों और पैरों की बात हो रही है, इस चीज की नॉलेज बहुत ही ज्यादा कम लोगों को है कि हमारी स्पाइन की ग्रोथ प्लेट सबसे लास्ट में क्लोज होती है। ऑब्वियसली यहाँ भी सबके लिए टाइमिंग अलग अलग होती है, लेकिन पर ये सच है बिल्कुल। अगर आप अभी गूगल पे जाके ये चीज सर्च करोगे कि हमारी जो स्पाइन की growthplates है वो कब क्लोज होती हैं, तो वो कहेगा कि 18 टू 25 इयर्स ऑफ एज तक, जो कि 95% ऑफ द पॉपुलेशन के लिए सही भी है। लेकिन अगर आप इस टॉपिक पर महीनों तक रिसर्च करोगे, डॉक्यूमेंट्स को पढ़ोगे, रियल एक्सरेज को एनालाइज करोगे, तो आपको पता लगेगा कि रियलिटी कुछ और ही है। मैंने लिटरली ऐसे 100 से भी ज्यादा केसेस देखे हैं जिनमें लोगों की एज 25 पार करने के बावजूद भी कुछ हद तक सिर्फ स्पाइन की growthplates खुली रहती हैं। हाँ, मुझे पता है कि ये नंबर बहुत कम है, लेकिन पर है तो सही। अब अगर आपको ये चीज जाननी है कि आपकी growthplates खुली है या फिर नहीं, तो उसके लिए आप एक्सरे करवा के देख सकते हो। लेकिन अगर आपको एक्सरे नहीं भी करवाना तो आप मेरी बातों को सुन के उनको फॉलो तो कर ही सकते हो। मेरे हिसाब से अगर आपका बीएमआई यानी कि बॉडी मास इंडेक्स 20 से कम है तो आपको ज्यादा खाना चाहिए, और अगर आपका 25 से ज्यादा है तो आपको कम खाना चाहिए। Jumping, कभी सोचा है कि बास्केटबॉलर्स इतने लंबे क्यों होते हैं? Jumping बिल्कुल सही आंसर है, लेकिन उसके पीछे साइंस भी है। आपकी बॉडी एक सर्वाइवल मैकेनिज्म की तरह वर्क करती है, और जब आप उसको ये चीज दिखाते हो कि आपका जो सर्वाइवल है वो बिना jumping के पॉसिबल ही नहीं है, तो वो ऑटोमेटिकली ग्रोथ की तरफ बढ़ती जाती है। आप जितना ज्यादा जंप करते हो और जितना ज्यादा वर्टिकल फोर्स डालते हो अपनी शिन बोन्स के ऊपर, वो उतना ही ज्यादा मजबूर हो जाती है ग्रो होने के लिए। तो इसलिए वो आपकी बोन्स को लंबा करने की कोशिश करती है, जिससे जो एनर्जी कंजम्पशन है वो कम हो जाए। अगर आपको भी सच में अपनी height बढ़ानी है तो मैं आपको बहुत रेकमेंड करूंगा कि आप भी बास्केटबॉल खेलना शुरू कर दो। पर अगर आप किसी रीजन से वो चीज नहीं कर सकते तो आपको एटलीस्ट 200 जंप्स तो एक दिन के अंदर मारनी ही चाहिए। अब ये चीज पूरे तरीके से आप पे डिपेंड करती है, आप चाहो तो उनको लगातार भी मार सकते हो और चाहो तो उनको इंटरवल्स में, जैसे सुबह, दोपहर, शाम, रात में ऐसे भी करके मार सकते हो। अब jumping करने के भी बहुत सारे तरीके हैं, जैसे कि normal jumps, high jumps, long jumps और शिनबोन जंप्स। एक ऐसी स्पेशल जंप जो कि मैंने आपको एक माइक्रोफ्रैक्चर क्रिएट करने के पर्पस से बताई थी। पर ये जो jumping और microfracture जैसी चीजें हैं ना, ये चीज मैं आपको करनी तभी रेकमेंड करूंगा अगर आपको कंफर्म है कि आपकी ग्रोथ प्लेट जो है पैरों की वो आपकी ओपन है। पर अगर आपको ये चीज पता ही नहीं है कि आपकी पैरों की growthplates ओपन है या फिर क्लोज है, लेकिन पर आपकी एज जो है वो 21 से कम है, तब भी आप इनको ट्राई करके देख सकते हो। Stretching और sprinting, इन दोनों को मैंने इकट्ठा क्यों रखा है ये बात आपको अभी पता लग जाएगी। अभी मैं आपको 8 ऐसे स्ट्रेचेस बताऊंगा जो कि मेरे पर्सपेक्टिव से बेस्ट है height बढ़ाने के लिए। नंबर 1 पे आता है कोबरा स्ट्रेच। ये बहुत ही ज्यादा इजी और रिलैक्सिंग स्ट्रेच है और इसे कोई भी कर सकता है। नंबर 2 पे आता है मोस्टली इसी के साथ में किया जाने वाला stretch, cat pose. Number 3 पे आता है एक ऐसा स्ट्रेच जो कि मैंने 95 height पे डेली किया था और उसका नाम है तदासन।
अब एक दो महीने तक तदासन करने के बाद आपको उसको लेवल अप करने के लिए तदासन वॉक करना भी शुरू करना होगा। नंबर फोर पे आता है एक बहुत ही ज्यादा कॉमन स्ट्रेच और आपने इसको काफी सारे लोगों को करते हुए भी देखा होगा, जिसको मैं कहता हूँ standing toe touches. Number five पे आ जाता है इसी का थोड़ा सा हार्डर और advanced version sitting toe touches. अब नंबर सेवन पे आ जाता है ये हैमस्ट्रिंग स्ट्रेच, जो कि मुझे काफी पसंद है। इसमें आपको एक चेयर लेनी है और एक टांग पे रह के आपको दूसरी टांग को अपनी पीछे खींचना है, जितना भी आप नॉर्मली उसको खींच पाओ। और जब भी आप इसको करने बैठो आपको इसको दोनों टांगों से एटलीस्ट फाइव टाइम्स करना है। अब नंबर एट पे आ जाती हैं दो ऐसे स्ट्रेचेस जो कि मेरे पर्सनल फेवरेट हैं और मेरे को इनके बारे में एक वीडियो से पता लगा था। अब मुझे इनके नाम तो नहीं पता और ना ही मुझे ये पता कि मैं इनको क्या बोलूं, पर पहला स्ट्रेच जो है उसको आप कह सकते हो एक तरीके से तदासन का एडवांस्ड वर्जन, और जो दूसरा स्ट्रेच है उसे आप हैंड और स्पाइन स्ट्रेच कह सकते हो। अगर मैं आपको अपना बताऊं तो मैं डेली इनमें से तीन या चार स्ट्रेचेस को ले लेता था कोई भी, और उनको अगले थर्टी टू फोर्टी मिनट्स के लिए परफॉर्म करता था एटलीस्ट।
एक टिप देना चाहूँगा, जब भी Stretching करो ना, कभी भी अपनी ब्रेथ को होल्ड करके मत रखना, हमेशा breathe in breathe out, breathe in breathe out करते रहना। कोई भी स्ट्रेच कर रहे हो, ब्रीदिंग बहुत इंपॉर्टेंट है।
और अब बारी आ गई है ये चीज बताने की कि मैंने Sprinting को Stretching के साथ में आखिर रखा क्यों। तो अभी तक आपको ये लगता होगा कि जो Sprinting है वो सिर्फ हमारे पैरों पे इफेक्ट डालती है, लेकिन ये चीज बिल्कुल गलत है। Sprinting आपके स्पाइन को स्टेबिलाईज्ड और एक्टिव रखने में बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। इसलिए मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप at least four to five times तो एक वीक के अंदर Sprinting किया ही करो। और अगर आपको इसका भी रिजल्ट डबल और ट्रिपल करना है ना, तो आपको सिंपली इसको सनलाइट में करना शुरू कर देना चाहिए। अब यहीं से मैं आपको थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में देना चाहूंगा, जो कि है सनलाइट। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्यों लेनी चाहिए सनलाइट। सनलाइट से हमारे को विटामिन डी मिलता है, जो कि हमारी कैल्शियम को अब्जॉर्ब करने में मदद करता है, और कैल्शियम से ही हमारी बोन्स ग्रो होती हैं, वर्टिकली भी और हॉरिजॉन्टली भी। अब यही अगर आपकी बॉडी में विटामिन डी नहीं होगा तो आप जितना मर्जी कैल्शियम इंटेक कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आपकी बॉडी मुश्किल से सिर्फ 15 टू 20% ही आपके टोटल कैल्शियम इंटेक का रियल यूज कर पाएगी। और विटामिन डी जब आप सनलाइट से लेते हो ना, तो वो रॉ और प्योर फॉर्म में होता है, जो कि सबसे बेस्ट है आपकी बॉडी के लिए। अब बारी आती है ये जानने की कि आपको सनलाइट आखिर लेनी कैसे चाहिए। अगर मैं आपको अपना बताऊं तो मैं कुछ खास नहीं करता, मैं शॉर्ट्स या फिर लूज पजामा कोई पहन के पार्क में चले जाता हूँ लगभग दो तीन बजे के आसपास। अगर मुझे जो सनलाइट है वो मेरे पैरों पे चाहिए होती है तो ऑब्वियसली मैं अपने पैरों को एक्सपोज करता हूँ सन को, और अगर मुझे सनलाइट मेरी स्पाइन में चाहिए होती है तो ऑब्वियसली मैं अपने बैक को एक्सपोज करता हूँ सन से। और सनलाइट कितनी लेनी है ये भी अलग-अलग फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। अगर आप समर्स में पीक ब्राइटनेस पे तीन चार बजे के आसपास सनलाइट ले रहे हो तो सिर्फ आपको पंद्रह बीस मिनट भी बहुत ही रहेगी, पर अगर आप वही सेम चीज विंटर्स में कर रहे हो तो आपको एटलीस्ट आधे से पौना घंटा तो लेनी ही चाहिए।
मैं अभी तक लगभग बिल्कुल भूल चुका था कि मेरे को Hanging भी ऐड करनी है, तो इसलिए मैं अभी पार्क आया हूँ ताकि मैं आप सबको खुद दिखा पाऊँ कि आपको कैसे Hanging करनी है।
height का गोल लेके।
आपने काफ़ी अलग अलग तरीकों से हैंग करते हुए देखा होगा लोगों को और मुझे भी, लेकिन पर ये सबसे बेस्ट तरीका है अपने स्पाइन को डिकम्प्रेस करने का। ये जो भी मैं ऊपर चढ़ के हैंग करने वाला हूँ, ये वाला तरीका मुझे बेस्ट लगता है हैंगिंग का। Diet, अभी जो मैंने आपको इतनी सारी चीज़ें बताई हैं वो सब करने के बाद भी अगर आपने मैगी, मोमोज, कोल्ड ड्रिंक्स जैसी चीज़ें ही खानी है तो वो सब करने का कुछ फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आप अपनी बॉडी को इस चीज़ का सिग्नल तो दे दोगे कि आपको अपनी height बढ़ानी है, लेकिन फिर भी आपकी बॉडी कुछ कर नहीं पाएगी। Diet में सबसे पहली चीज़ है जंक फूड को मोस्टली खाना बंद कर देना, स्पेशली शुगर को। और शुगर इसीलिए क्योंकि वो हमारे टेस्टोस्टेरोन को घटाती है और एस्ट्रोजन को बढ़ाती है, और एस्ट्रोजन सीधे सीधे आपकी growthplates, आपके माइंड, आपके इंसुलिन हर जगह से खेलता है और उसे एक तरीके से डिस्ट्रॉय करने का काम करता है। अब दूसरे पॉइंट पे Diet के मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि मैं क्या लेता हूँ। अगर आपने मेरी 95 height सीरीज को थोड़ा ध्यान से देखा होगा तो आपको ये पता लगा होगा कि मैंने एक मिश्रण बनाया था कुछ हर्ब्स को मिला के, जिसमें मैंने लगभग 400 ग्राम्स अश्वगंधा पाउडर, 100 ग्राम्स शतावरी पाउडर और लगभग 600 ग्राम्स थ्रेड मिश्री डाली थी। आप चाहो तो इसमें थ्रेड मिश्री की मात्रा थोड़ी सी बढ़ा सकते हो क्योंकि इसका रियलिटी में टेस्ट बहुत ही ज़्यादा खराब होता है। तो इसको मैं सुबह उठते ही और रात को सोने से पहले एक ग्लास दूध के अंदर एक चम्मच डाल के पीता था। और सुबह स्पेशली आपको इसको पीने के बाद दो घंटे तक कुछ भी नहीं खाना। थर्ड और लास्ट पॉइंट पे Diet के आपको करना ही है कि आपको अपने प्रोटीन और कैल्शियम का इंटेक बढ़ा देना है। बाकी आप जितना इसको नेचुरल प्रोडक्ट से लोगे, जैसे कि डेयरी प्रोडक्ट्स या फिर नॉन वेज, वो इतना ही बढ़िया रहेगा। मैं daily at least three to four glasses of milk तो लेता ही लेता हूँ और मैं सबको ये चीज़ रेकमेंड भी करता हूँ क्योंकि उसमें कैल्शियम और प्रोटीन दोनों ही भरपूर होते हैं।
बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ बतानी है Diet से रिलेटेड, ध्यान से सुनना। कभी भी height के लिए ना सप्लीमेंट्स पे डिपेंड मत रहना। आपको रियलिटी में ऐसे काफ़ी सारे लोग मिलेंगे जो आपको थोड़े से पैसों के लिए मिसगाइड कर देंगे। वो चीज़ चाहता तो मैं भी कर सकता था, मुझे भी काफ़ी सारी कंपनीज ने अप्रोच करा था ये कह के कि आप हमारे प्रोडक्ट को प्रमोट करो। मैं ये नहीं कह रहा कि मार्केट में सारे के सारे सप्लीमेंट्स फॉल्स क्लेम करते हैं, बट मैं ये कह रहा हूँ कि आपको सोनली उन पर डिपेंड नहीं होना बिल्कुल भी।
Sleep, अगर मैं आपको अभी ये कहूँ ना कि जो भी मैंने अभी तक आपको बताया है उसको अगर आप कंबाइन भी कर दो तब भी वो Sleep जितना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो मैं गलत नहीं कह रहा हूँ। यहाँ तक कि अगर आप मेरी अभी तक की बताई हुई किसी भी चीज़ को ना फॉलो करो, लेकिन पर अभी जो मैं आपको Sleep के बारे में बताने वाला हूँ सिर्फ उसको फॉलो कर लो, तब भी आपकी कुछ हद तक height बढ़ जाएगी। सबसे पहली कंडीशन Sleep के लिए ये है कि आपको एटलीस्ट टेन आवर्स की Sleep तो लेनी ही है। मैं तो कहूंगा कि अगर आप उससे भी ज्यादा ले सकते हो तो बिल्कुल लो। मुझे ये भी अच्छे से पता है कि आपने कई जगह पे ये चीज़ सुनी होगी लोगों को कहते हुए कि मुझे तो रिकवरी की जरूरत ही नहीं है, मैं तो सोता ही नहीं हूँ, या फिर मैं सिर्फ चार छः घंटे की नींद लेता हूँ। लेकिन प्लीज़ मेरी बात मानो, अगर आपने उनको फॉलो करने की जरा सी भी कोशिश करी तो आप कभी भी ग्रो नहीं कर पाओगे। अब Sleep में सेकंड कंडीशन है Sleep साइकिल को फॉलो करना। अगर आपने एक टर्म किरकैडियन रिदम या फिर किरकैडियन साइकिल के नाम से सुनी होगी तो आपको ये पता होगा कि हमारी बॉडी सनराइज और सनसेट को फॉलो करती है। इसमें आपको कुछ भी करके 10 पीएम तक सो ही जाना है, क्योंकि आपकी जो बॉडी है वो 10 पीएम टू 2 एएम तक सबसे ज्यादा ऑप्टिमली ग्रोथ हार्मोन को रिलीज करती है। Third and probably the most important point है क्वालिटी ऑफ Sleep.
Six hours of uninterrupted sleep better है ten hours of interrupted sleep से। इसका मतलब ये है कि अगर आपकी नींद हर दो तीन घंटे में किसी भी वजह से टूट रही है तो वो चीज़ बिल्कुल भी सही नहीं है। मेरे साथ भी पहले ऐसा बहुत होता था कि मैं सो रहा होता था और कोई भी आके कमरे की लाइट ऑन कर देता था। और अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ होता है कि जब आप सो रहे हो तब शोर मच रहा है या फिर ऐसी कोई भी चीज़ हो रही है जो कि आपकी Sleep को इंटरप्ट कर रही है, तो चाहे आपको वो चीज़ पता ना लगे, लेकिन रियलिटी में आपकी Sleep की क्वालिटी बहुत डिग्रेड हो जाएगी। और इसलिए मैंने अपनी लाइट की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक Sleep मास्क मंगवा लिया, जो कि आपको कहीं भी ऑनलाइन सौ दो सौ रुपए का मिल जाएगा। बाकी शोर की प्रॉब्लम मुझे उतनी नहीं होती क्योंकि मेरी नींद इतनी गाढ़ी है कि अगर मेरे घर के आगे कोई बैंड बाजा भी बजा दे तब भी मेरी नींद नहीं खुलती। पर अगर आपके साथ में ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो मैं रेकमेंड करूंगा ईयर प्लग्स नाम की चीज को।
जैसे मैंने आपको थोड़े दिनों पहले कहा था कि मैं अपने हाथों और पैरों की मेजरमेंट करके आपको ये बताऊंगा कि वो कितने लेंथ में बढ़े हैं मेरे इंट्रोडक्शन वाले दिन से, तो अब उसकी बारी आ गई है। मेरे हैंड की लेंथ थी 19 सेंटीमीटर, अगर आप मेरे इंट्रोडक्शन वाले दिन जाके देखोगे, और अभी मैं आपको मेजर करके बताने वाला हूँ कि अब कितनी है। ये देखो 19.4 सेंटीमीटर, तो आप कह सकते हो कि मतलब पॉइंट थ्री या पॉइंट फोर सेंटीमीटर लेंथ बढ़ी है मेरे हाथों की।
तो मेरे पैरों की लेंथ अगर आपको याद होगा तो इंट्रोडक्शन वाले दिन निकल के आई थी 24 सेंटीमीटर। अब देखते हैं कि क्या हालत है। अगर आप अभी देखोगे मेरे पैरों की लेंथ ये बता रहा है 26 सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर मेरे पूरे पैरों की लेंथ भी बढ़ चुकी है।